जहां पर बात करते हैं आपकुछ सेहत की और भी कशरीर की कई विमारियों से लड़ने में आपकी मदद कर सकते हैं जानने के लिए देखे ये रिपोर्ट आलू हर सबजी का यार होता है सबजी चाहें कोई भी हो आलू आसानी से सबजी बनाने के इस्तमाल में आज़ाता है सबजी तो सबजी कुछ लोग आलू का हलवा तक बना देते हैं और अधिकतर लोगों को आलू का हलवा बेहत पसंद होता है रंग और आकार की अधार पर आलू के कई प्रकार बाजार में देखे जा सकते हैं जैसे रसेच आलू ये आलू का सबसे आम प्रकार है और यह छोटे मध्यम और बड़े आकार का होता है और इनका रंग भूरा यानि तोचा के रंग जैसा होता है ये खाने में काफी स्वादिश होता है और अमूमन सबसी बनाने के लिए सबसे ज़्यादा इसी आलू का उपियोग किया जाता है दूसरा होता है लाल आलू ये आलू का एक अन्य प्रकार है जो लाल रंका होता है ये खाने में बहुत ही स्वादिश्ट होता है जिसका इस्तमाल आप अपने सूप और सलाग बनाने के लिए कर सकते हैं इसके अलावा आप इन्हें भून कर भी खा सकते हैं और फिर आता है सफ पेद रंग का होता है और खुबसूरत नजर आता है तो महीं खाने में ये भी बड़ा लाजवाब होता है आप इसे उबाल कर या रोस्ट करके खा सकते हैं इसके बाद बारी आती है पीले आलू की नाम के अनुसार इस आलू का रंग पीला होता है और खास कर मासाहारी जुनों में इसका समाल किया जाता है यह उन पगवानों के लिए काफी खास है जिने ग्रिल या रोस्ट किया जाता हो और फिर बारी आती है बैंगनी आलू की आलू का एक खास प्रकार है जो बैंगनी रंग का होता है आलू का ये प्रकार ग्रिलिंग बेकिंग और रोस्ट के रूप में की जाती है जो ना सिर्फ पेट भरने का काम करता है बलकि इसमें मौजूद और शद्धिये गुंड शारे दिक तकलीफों को दूर करने का भी काम कर सकते हैं यह फाइबर और पोटाशियम से भरपूर होता है काब्ज और मोटापे जैसी समस्याओं से निजात द लाने में फाइबर काम करता है और पोटाशियम चरीर में तरल को संतुलन करने का काम करता है दरसल फाइबर योगत फल बिना ज्यादा कैलोरी बढ़ाए पेट को भरा रखने का काम किया करते हैं एक रिपोर्ट की अनुसार बढ़ता वजन रक्चाप को बढ़ाने का काम कर चाप स्ट्रोक का कारण बन सकती है। आलू में पोटैशियम जैसे तत्व भी पाया जाते हैं जो हृदे को स्वस्थ रखने का काम कर सकते हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कैंसर जैसी जानलेवा बिमारी के लिए भी आलू के फायदे देखे जा सकते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि आलू कॉलिस्ट्रोल से मुक्त होता है और एक रिपोर्ट के अनुसार कॉलिस्ट्रोल से मुक्त है। आलू विटामिन मिनरल्स, फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइडर्ट से सम्रिध होता है जो कैंसर से लडने के लिए शरीर को समपून पोशन देने का काम करता है। आलू में फाइबर होने के कारण इसके गुण पाचन तंत्र को स्वतंत रखने के लिए भी कारगर सावित होते हैं। इसके अलावा आलू विटामिन B समू के नियासिन विटामिन B थ्रीतात्व से भी सम्रिध होता है। आलू में फाइबर होता है जो कि मस्तिष्क में विकास में योगदान दे सकता है। विटामिन C इम्म्यूनिटी बूस्टर के रूप में जाना जाता है। विटामिन C एक प्रभाफशाली एंटी आक्सिडेंट है जो कि प्रतिरक्षा प्रिनाली को संचालित करने में एक एहम भूमिका निभाता है। साथी शरीर में आयरन जैसे पोशक तत्वो को अफशोशित यानि की अबजोब करने में भी काम आ सकता है। पर ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि आलु का सेवन कैसे करे। कि आलु से होने वाले फाइदे को जड़ा से ज़ादा मातरा में लिया ज़ा सके। तो आपको बता दे कि आलु को छिलके समेथ गरम राक में बून कर खाना सबसे अधिक गुंकारी होता है। आप आलू को छिलके सहित पानी में उबालने के बाद भी खा सकते हैं उबले आलू के कई स्वास्तिलाब हो सकते हैं आलू खाते रहने से रक्त वाहिनिया यानि की बलड बैसल्स लंबी आयू तक लचकदार बनी रहती हैं पर ध्यान रखें, क्लाईसेमिक इंडेक्स बढ़ जाता है ऐसे में आप आलू को पकाने के बाद थोड़ी दे ठंजा होने के लिए छोड़ दे आप उबले आलू में नीबू या सिर्के के कुछ बुंदे मिला कर खाएं आप आलू को सबजियों के साथ पका कर भी खा सकते हैं तो अब आलू से डरे नहीं, मलकि नियमित और संतुलित मात्रा में इसे खाएं हेल्थ डेस्क, आर्यान्यूज और इसके साथ ही फिलाल के लिए बस इतना ही, आप देखते रही आर्यान्यूज